हलो दोस्तों मीन लगन की कुंडली में कैसे देखे कि कौन सा ग्रह उच है और कौन सा ग्रह नीच है ये देखने का एक बहुत आसान शॉटकट मेरी साइड में मीन लगन की कुंडली है जिसमें नमबर 12 लगन में सबसे उपर बीच ओ बीच लिखा होता है प्रतेक ग्रह जिस राशी में उच्छ होता है वो जैसा बोर्ट पर दिखाया गया है जैसे कि सूरेदेव ता जहां नमबर एक लिखा हुआ है यदि सूरेदेव यहां पर हो तो सूरेदेव उच्छ के कहे जाएंगे यानि कि यदि सूरेदेव जनम कुंडली में इस जगा पर प्लेस्ट हो तो वे उच्छ के कहे जाएंगे और इसी तरह बाकी सब ग्रह किस राशी में उच्छ होते हैं वो बोर्ट पर दिखाया गया है आप इसका स्क्रीन शॉट ले लीजे ताकि यह information आपके पास available रहे और हर ग्रह जहां भी उच्छ होता है उसके बिलकुल opposite अगर जनम कुंडली में प्लेस्ट हो तो वे ग्रह नीच का कहा जाता है या नीच राशी में आ जाता है यानि कि यही सूरेदेव यदि इसके बिलकुल opposite जहा नमबर साथ लिखा है यहाँ पर आ जाएंगे तो यह नीच राशी के कहे जाएंगे बाकि सब ग्रहों को देखते हैं चंदरमा देटा है यदि जहा नमबर दो लिखा है यहाँ प्लेस्ट हो तो उच राशी में और यहीं चंदरमा देटा यदि यहाँ पर हो जहा नमबर आठ लिखा है तो नीच राशी के कहे जाएंगे मंगल देटा जहा नमबर दस लिखा है यदि यहाँ पर हो तो उच राशी के और बिलकुल इसके opposite जहाँ पे चार नमबर लिखा है यहाँ मंगल देटा तो नीच राशी के कहलाएंगे बुद्देटा यदि कुंडली में जहाँ छे लिखा हुआ है मरकरी यहाँ पर प्लेस्ट हो तो बुद्देटा उच राशी के कहलाएंगे और इस कुंडली में जब बुद्देव यहां पर प्लेस्ट होते हैं तो यह एक सबसे अच्छे पाँच पंच महापुरुश योग में से एक योग भद्र योग बनाते हैं यही बुद्देव यदि इसके बिल्कुल आपजिट जहां बारा नमबर लिखा है यहां प्लेस्ट हो लगन में तो यह नीच राशी के कहलाएंगे ब्रियस्पती देव यदि जहां नमबर चार लिखा है यहां प्लेस्ट हो तो यह अपनी उच राशी में कहलाएंगे और इसके बिलकुल opposite अगर बुद्ध ब्रियस पती देव यहां पर प्लेस्ट हो जहां नम्बर दस लिखाया तो यह अपनी नीच राशी के कहे जाएंगे शुक्रदेव अगर लगन में हो जहानमबर बारा लिखा है तो शुक्रदेव अपनी उच राशिके कहे जाएंगे शुक्रदेव अपनी नीच राशिके कहे जाएंगे इसके अलावा एक और कंडिशन होती है जिसको नीच भंग राजियोग बोला जाता है उसके बारे में हम अगली सीरीज में अलग वीडियो बनाएंगे क्योंकि वो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है तो मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद